हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? गाइस आज की वीडियो में हम social science ka exam जो है डिस्कस करने वाले हैं और कौन सी क्लास होगी? 10th क्लास होगी, ठीक है। इससे पहले भी इस चैनल पर बहुत सारे एग्जाम्स जो हमने डिस्कस करे हैं, तो अगर आप 10th 11th 12th किसी स्टूडेंट हैं इस क्लास के तो आप जाकर वीडियो देख सकते हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, which language is spoken by majority of Belgians. मतलब कि ये बोला हुआ है कि बेलगियंस लिखा है यहाँ पे, ठीक है ना। तो अधिकतर बेल्जियम, उसका मतलब जो है वो बेल्जियम है, बेल्जियम बोला गया है। बेल्जियम के लोग जो है वो कौन सी भाषा बोलते थे, कौन सी भाषा बोलते थे? डच का यूज़ करते थे वो ज़्यादा, ठीक है ना। उसके बाद when did Sri Lanka emerged as an independent country, Sri Lanka को स्वतंत्र देश जो है वो उस कब से स्टार्ट हुआ, मतलब कब उभरा वो स्वतंत्र देश के रूप में, तो 1948। Okay, next third question is when did the civil war of Sri Lanka ends. जो श्रीलंका का गृह युद्ध था, सिविल वॉर थी, वो कब एंड हुई? 2009 में। Okay, next question is what percentage of Sri Lanka population speak Tamil. कितनी जो परसेंट जनता है पॉपुलेशन, अ, श्रीलंका की वो तमिल बोलती है, तो श्रीलंका में 18% जो हैं वो तमिल बोलते हैं लोग, ठीक है। वैसे सबसे ज़्यादा इंडिया में आपको पता है क्या चलती है, इंग्लिश, हिंदी, ठीक है, और तमिल भी काफ़ी जगह चलती है ये भी। और इसके अलावा पंजाबी जो है वो हरियाणा पंजाब साइड ही ज़्यादा बोली जाती है, आप सबको ये पता ही होगा। हिंदी इंग्लिश ज़्यादा चलती है इंडिया में, ठीक है। उसके बाद तमिल का नंबर आता है। What is the capital of Belgium. Belgium की जो है कैपिटल क्या है? बेल्जियम की कैपिटल है Brussels. Okay, how many reasons are there for power sharing. सत्ता की साझेदारी के कितने कारण बताए गए हैं? कितने कारण बताए हैं? 3। उसके बाद गाइज इसके अलावा मैं अभी, अ, एक दो दिन में हमारे जो स्टेट्स हैं कैपिटल, गवर्नर और जो सीएम होते हैं उनकी एक ट्रिक के साथ वीडियो लेके आ रही हूँ, तो आप लोग वो वीडियो देखिएगा अगर आपको भी किसी एग्ज़ाम के लिए, अ, कैपिटल्स, गवर्नर या सीएम को याद करना है अलग अलग स्टेट्स के इंडिया के, ठीक है। Seventh question is in a democracy power is in the hands of. लोकतंत्र में सत्ता किसके हाथों में होती है? द पीपल, ठीक है ना। देखा है ना हमारा जो इंडिया है वो क्या है, लोकतांत्रिक देश है, तो वहाँ पर सत्ता किसके हाथ में है? कि जनता के ही हाथ में है, वो किसी को भी कुछ भी बना सकते हैं, ठीक है। ओके, एट्थ क्वेश्चन क्या होगा, which is the state religion of Sri Lanka. Sri Lanka का राज्य धर्म कौन सा है, कौन सा है? वहाँ पर जो मेन जो धर्म है वो बुद्धिज़्म पाया जाता है, मतलब बौद्ध जो है उस धर्म जाति के लोग जो हैं वो ज़्यादा रहते हैं वहाँ पे। Okay, division of powers between higher and lower level of government is called. सरकार में उच्च व निम्न स्तर में शक्तियों का विभाजन क्या कहलाता है? वर्टिकल डिवीज़न कहलाता है। ओके, तो ध्यान से आप लोगों को आई थिंक समझ आ रहा होगा। Tenth question is what called to Tamil natives of Sri Lanka. Sri Lanka के जो तमिल मूल निवासी हैं उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें कहा जाता है श्रीलंकाई तमिल। ओके, इजी है, श्रीलंका में है और तमिल हैं इसलिए उन्हें बोला जाता है श्रीलंकाई तमिल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है how many levels of government usually a federation does have. संघात्मक सरकार के सामान्यतः कितने स्तर हैं? कितने स्तर हैं? 2। Okay, next twelfth question is, is the central government order the state government to do anything in a federal system.
क्या संघीय व्यवस्था में केंद्र सरकार राज्य सरकार को कुछ भी करने का आदेश दे सकती है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि इनकी ड्यूटीज़ जो हैं वो अलग अलग डिवाइड हो रखी होती हैं और ऐसा नहीं है कि वो उसे ऑर्डर कर सकती है कि आपको ये करना है। ठीक है। Thirteenth, how many countries in the world have a federation political system? विश्व के कितने देशों में संघीय राजनीति प्रणाली है? कितने देशों में? 25 देशों में। ठीक है। उसके बाद which one comes under the union list in India? इनमें से कौन सा भारत की केंद्रीय सूची के अंतर्गत आता है? So answer is banking. Fifteenth is which one comes under the state list in India? State list में कौन आता है आपको पता है ना, तीन लिस्ट हैं, तो उसी में स्टेट लिस्ट में कौन आता है? पुलिस। ओके, उसके बाद में how many seats are reserve for ladies in local government? Local government जो है मतलब स्थानीय सरकार, उसमें लेडीज़ के लिए कितनी सीट्स जो हैं वो रिजर्व हैं? सो इट्स वन थर्ड, एक तिहाई seat. Okay, what is the another name of rural local government? ग्रामीण स्थानीय सरकार का अन्य क्या नाम है? पंचायती राज। आपने देखा होगा पंचायत होती हैं, जो बच्चे विलेज से बिलोंग करते हैं उनको पता होगा कि वहाँ पर पंचायत सिस्टम अभी भी मौजूद है। ठीक है। Eighteenth question is political head of municipal corporation is called. नगर निगम के राजनीतिक मुखिया को क्या कहा जाता है? इट्स मेयर, मेयर बोला जाता है। ठीक है। Nineteenth question is how much percentage of Indians have their mother tongue in is Hindi? कितने प्रतिशत भारतीयों की मातृभाषा जो है वो हिंदी है? मातृभाषा का मतलब होता है जहाँ पर वो पैदा हुए हैं और वहाँ से वो हिंदी ही बोल रहे हैं। सो इट्स फोर्टी परसेंट. ठीक है। Which is the part of the government? इनमें से कौन सा सरकार का अंग है? सो वहाँ पर सारे आ जाएंगे, मतलब ऑल ऑफ द अबव उसका आंसर बन रहा होगा। ठीक है गाइज, सो ये थी वीडियो, इसमें हमने social science ka पेपर जो है वो डिस्कस किया। तो आई होप आप सबको समझ आया होगा। 10th क्लास के जितने बच्चे हैं तो आप इसे अच्छे से देखिएगा, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। उसके अलावा इस चैनल पर आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी जिस जो हिंदी, इंग्लिश, मैथ्स सबका बेसिक सिखाएगी आपको। ठीक है, तो आपको इनमें से किसी में भी डाउट हो, कोई भी मात्राओं में हिंदी की कन्फ्यूजन हो, कुछ भी हो, तो आप चैनल पर एक बार विजिट ज़रूर करें और यहाँ की वीडियो ज़रूर देखें। Okay guys, thank you so much for watching.